हालो स्टुडेंस, आज हम पेट्रोलियम डिपार्टमेंट में सेकेंड एर दोसो एक सब्जेक का टॉपिक पढ़ेंगे प्लॉपर्टीज ओफ फ्लूड इसमें हम देखते हैं फ्लूड मिकानिक्स क्या होती है यह एक साइंस की ऐसी ब्रांच है जो की फ्लूड के बिहेविय जो की रेस्ट में हो या फिर मोशन में हो उसके स्टडी के लिए यूज आती है इसका मतलब यह हुआ कि यह प्रांच जो है वो फ्लूड के स्टैक्स काइनमेटिक्स और डैनमिक एकस्पेक्स सतीनों को स्टडी करने के लिए काम आती है अब यह क्या होती है अगर हम फ्लू को फ्लूट की स्टडी कर रहे है नो बाइस के बारल का स्ट कांसर पेशन आपे-टिस्तलं के अगर वहां ट्रेशर कि करने तो इसे कहेंगे फ्लूट डायनमिक्स इसके बाद बाद we सबस्क्राइप new point six एंट की डैफिनिशन को देखेंगे सीस्ट नहीं he कहते हैं कि से हम डिफाइंट करेंगे एक रेशियो जो कि मास और फ्ल्यूड और उसके वॉल्यूम के बीच में होता है इसकी जो यूनिट होती है के जी पर मीटर कुप होती है हम इसका फॉर्मला अगर देखें तो मास फ्ल्यूड डिवाइड बेड़ वॉल्यूम कहते हैं इसको इसको हम डिफाइन करेंगे as a ratio of weight of fluid to its volume इसे कि small w से बताते हैं यह हमने formula की टर्म में लिखा है अब हम इसको in term of density शो करना चाहते हैं तो weight को हम mass into g कहते हैं w is equal to mg होता है तो यहां हमने w की जगे हमने mass of fluid into g लिखा है अब mass of fluid divided by volume of fluid हमने उपर पढ़ा भी रो होता है तो w हो जाएगा rho into g in terms of density अगर हम इस formula को शो करना चाहें और अब हम देखें तो specific weight of water हो जाएगा इसमे 9.81 का multiply हो जाएगा जो density of water हमने उपर पढ़िती यहां formula में चेंज होगा जोकि newton per meter cube होगा इसके बाद हम देखते हैं तीसी termology specific volume यह ऐसे ratio में define किया जाता है volume of fluid जोकि एक unit mass ने occupy कर रखा है तो volume of fluid divided by mass of fluid इसका को specific symbol नहीं है हमने अगर इस formula को थोड़ा सा twist करके लिखा तो volume को हम अगर नीचे लिए तो mass upon volume हमने आगे पड़ा row होता है तो one by row तो यहां पर unit उल्टी हो जाएगी meter cube पर kg generally यह term हम लोग यूज करते हैं इस के केस में फोर्थ वन है specific gravity जिसे आज से define करते हैं यह क्रेशियो होता है जिसमें weight of density of fluid और weight to the weight density of the standard fluid इसको हम relative density भी कहते हैं और क्योंकि दौनों ही density की terms में ratio आ रहा है तो dimensionless quantity बनती है यह अगर हम liquid की case में बात करें तो weight density of liquid divided by weight density of water क्योंकि standard जो fluid होता है वो water होता है gases के case में weight density of a gas और weight density of air standard fluid है अब देखेंगे अगर हमें weight density निकालनी हो तो हम क्या करेंगे इस formula में जो अगर relative velocity दे रखी है और weight density of water हमें पता होता है इससे हम निकाल लेंगे weight density of unknown liquid इस तरह से अगर हम directly density of liquid भी निकाल सकते हैं with the help of S density of a liquid क्या हो जाएगा अगें relative यहां पर हमने density बोला यह दिखें relative gravity बोला है relative gravity into density of water as in 2000 kg per meter q fifth term लेते हैं viscosity viscosity हम ऐसे define करेंगे किसी भी property of fluid को चोकि अगर दो layers अगर fluid motion में है तो उसकी दो adjacent layers होंगी जब वो आपस में motion कर रही होंगी तो उन दोनों motion के बीच में fluid resistance शो करता है इस property को fluid की हम viscosity define करते हैं इसमें अगर हम यहां पर यह graph देखें तो दो layers हैं u जिसकी velocity है u और दूसरे उपर वाले की u plus du और इन दोनों के बीच के distance है du यहां पर प्रोफाइल चल रही है यहां पर हमारे पास में जो इसके अंदर resistance हो रहा है एक तो हमें इन दौनों की प्रॉपर्टी की वज़े से जो इसका नाम हमने viscosity दिया है प्लस यह दो value cities different हो रही है तो यह दौनों मिलके जो भी difference शो कर रहे हैं उसे हम shear stress कहते हैं जो इन दौनों layers के बीच में लगता है यह shear stress जो होता है rate of velocity with respect to y जो changes आ रहे है उसकी proportional होता है तो यहां पर shear stress को हमने टाव से बताया है जो कि proportional है du by dy हमने proportionality का sign अटाया है equals to के लिए हमने यहां पर mu लगाया है और mu को हम कहेंगे constant of proportionality या coefficient of dynamic viscosity du by dy यहां पर rate of shear strain या shear deformation को show कर रहा है अगर mu को हम बताना चाहेंगे तो tau divided by du by dy जो कि viscosity का formula हो जाता है अगर हम बात करते हैं viscosity की unit क्या होगी तो हमने in terms of word लिखा shear stress को force upon area and उसके बाद में change of velocity divided by change of distance तो change of velocity length divided by time into distance यहां पर हम change of distance में one upon length करेंगे तो force into area को जाएगा length का square और divided में one by time अब mu को हम करेंगे अब in terms of इस में हम लिखना चाहरें तो force into time divided by length का square अब तीन युनिट्स होती है तीनों के अदर इसके यूनिट बनती है kgf into second meter square in mks cgs में dine into second upon centimeter square इसे poise भी कहते हैं ऐसा ही सिस्टम में Newton second divided by meter square या फिर पास्कल second इसकी unit होगी फिर एक तर्म हाती ही kinematic viscosity जो की ratio होता है dynamic viscosity and density of fluid के बीच में जिसे की small v से जिसे new कहते हैं उससे define करेंगे तो म्यू बाइ रो इसका formula हो गया अगें हम इसको unit लाने के term में लिखेंगे तो force into time divided by length square तो हो गया म्यू का और रो के लिए में लिखा है length का cube divided by mass इसको जब हम solve करते तो new का आता है length square divided by time mks में इसके unit होगी meter square divided by second si में meter square divided by second and cgs में centimeter square divided by second और इसको हमने stroke कहते हैं एक stroke centimeter square divided by second होता है अगर हम meter square second में इसको show करना चाहे तो 1 by 100 square meter square divided by second तो हम देखेंगे newton's law of viscosity newton's law of viscosity यह कहता है कि shear stress जो कि fluid पे की elementary layer के उपर लगता है वो directly proportional होता है shear strain के और यहाँ पे जो constant of proportionality होता है उसे हम कहते हैं coefficient of viscosity जो हमने पहले देखा था यही newton's law of viscosity होता है जो भी fluid इस equation को follow करता है उसे nutanian fluids कहते हैं और जो इस equation को follow नहीं करता है उसे non-nutanian fluids कहते हैं type of fluids क्या on कौन से होते हैं ideal fluid, real fluid, nutanian fluid, non-nutanian fluid और ideal plastic fluid ideal fluid हम उसे कहेंगे जो कि incompressible होता है और उसकी को viscosity नहीं होती और यह एक imaginary fluid होता है जो exist ही नहीं करता फिर हम बात करेंगे real fluid की जिसमें की viscosity होती है that means की दो layers आपस में एक दूसरे के motion को resistance शो करती है nutanian fluid हम उसको कहेंगे जिसे हमने newton's law of viscosity का formula है अगर उसको follow करता है that means shear stress जो होती है वो rate of shear strength के directly proportional होती है इस law को अगर follow करता है तो उस fluid को nutanian fluid कहते है non-nutanian fluid उसी को कहेंगे जो इस law को follow नहीं करता फिफ्थ है ideal plastic fluid इसमें की shear stress जो होता है वो fluid की yield value से जाधा होता है और shear stress proportional होता है rate of shear strength के यहां पर हमने विद ग्राफ शो किया है shear stress और rate of shear strength की जो different fluids हमने पढ़े हैं वो किस तरह से शो होंगे थैंक यू स्टूँन्स